साथ नाम भिर वाह गुरू सहब जीयो हम अवगण भरे एक गुण नाही अम्रत चाड बिखै बिखखाई माया मोह परम पैप भुले सुत दारासियों पीत लगाई एक उत्तम पंथ सुनयों गुर संगत तह मिलंत जमत रास मिटाई एक अरदास पाट की रत की गुर राम दास राको शरनाई परम सन्वानियों गुरू रूप गुरू खालसा सा संगत जी वाह गुरू जी का खालसा वाह गुरू जी की फते चल रहे लड़ी बार परसंद अध्याई चोंती में वेचे अज अपा तानतान शीरी गुरू अरजन देव साहिब जी महरा जीदा पोथियां लेंड जान दा परसंग सरवन करांगे आव बड़े प्रेम नार भी परसंग सरवन करें गुरू जीने बाबा पुड़ा जीदे बचन सुने के किसे दे भी मिलन ते बाबा मोहन जीदी समादी नहीं खोल दी है ओना उत्ते केमे बस चल सकता है जेडे कहा हया अपने कंणा नाड सूनदे ही नहीं हान दरवाजे बाद करके समादी लौन दे हैन सदा ही मस्ट सुबह आवे चरन दे हन ते कोई भी ओना नू बलोंदा नहीं है सारे लोग ओना पसों दूर ही रन्दे हन ते कोई भी नेड़े नहीं जन्दा है गुसे वे चाके सराव देदे हन अते सदा ही एकांथ जोंदे हन साड़े पिता जी दनाड सदा ही गुसे रहे गुर्ता पर आप नहीं सी किती इस करके एरखा कर दे हन ओनादे पिता शीरीगुर अमरदाश जी दी वड़ी उमर होन करके शरीर बहुत बिर्द हो गया है ओनादा कहा भी मान दे नहीं सा बेशक ओह बहुत ब्रेम दे बचन कर दे सा इस कारण सब गुरु साहबान दे दुरलब शब्द शीरीगुर अरजन देव जी अपने काम दे पूरा करन लई चौन दे सा आप ओनापास जाके ओनादी कीरती करन जे ओह सुनके परसन हो जान तां सारियां पूथियां लेलेंगे गुरु जी सोच दे सान के साड़े उते जान तो बगैर पूथियां हाथ नहीं आउन गयां होर किसे दे पास नहीं हन जिसनो वेक के उतारा कर ले आजावे ओनादे स्रेष्ट जासदा उचारन करिये तां के ओहो बहुत परसन हो जान ते देल दा क्रोध शड़के अंदर आके बुलालेन वो ड्यादा एह सुबा है के सरलता जान के स्रेष्ट जास सुन के गुसा दूर कर दे हन ते केहा मान लें दे हन जाद हिर्देव जी विश्वाशता अर्न कर दे हन तां कार्य हो जान दा है इस करके मेरा होन चलना ही बन दा है ते होन शंका नहीं रखनी चाहिए दी शीरी गुर अर्जन देव जी ने एहे विचार किती के आलसनों छटके जरूर जाना बनदा है शीरी गुरु ग्राण साहिव जी दी बीड त्यार करना सारे जगद दे उपकार करना है एहे कल जुग विच परगट होवेगा ते पांथ दी शोब रिती होवेगी गुर्बाणी लखा लोकां दे मान दा अधार बनेंगी ते लखा गुर्बाणी लिखन अते पढ़न वाले लोकां दी रोजी दा संगतां वलो प्रवंद हो जाया करेगा संगतां गुर्बाणी नूँ पढ़ सुनके प्रवुदे चर्ना दी प्रीदी कमाई करन गिया अंत विच किसे शंक्यतों बगैर मुक्ती प्राफ्ट करन गे जेडे भी अमीर गरीव उच नीच गुर्बाणी दा जाब करन गे एक एक गुरुजी ने बचन कीते स्रोवरते जाके इशनार किता सारे गुरु सहबानानों ते आके अर्दास किती ते पाल की विच चड़ गए जिस गुरु सहब दी किर पलू द्रिष्टी पैंड नाल ही मौद दी पीड नहीं हुंदी ओना दे नाल सिख संगत अते बहुत सेवक भी चाल पए इंज लगदा सी मानों चंद्रमा नाल तारे जा रहे सन हौली हौली चल के गोईदाल आगे जित्थे ब्यास नदी दा विशाल प्रवा वेर आसी शिरी बौली साव वेच शनान करन तों बाद सदगुरु जी दा ते आंतरन किता ओसे वेले शिरी गुरु अमर्दास जी अग्गे आके खड़े हो गए शिरी गुरु अरजन देव जी ने वेख के चर्ण कमला ते बंद्रा किती ते महान प्रेंदे अनाद वेच पर गए गदगद होके गड़ा पार आया ते नैना वेच जाला आ गया बहुत बेंतियां करके सनिमर होके खड़े रहे शिरी गुरु अमर्दास जी ने सेर्वते हाथ राखके देले वेच पर सन्नता तार्ण करके शिरी गुर अरजन देव जी नो केहा तो अड़ा कारज से दोवेगा बाबा मोहन जी दी कीरती करके पोथियां ले लगो अते स्रेश्ट उदमतारन करके सारी बीड़नू तयार करवाओ जे बाबा मोहन जी कुछ भी कहन ताम भी निम्रतान नाल रहे ओ कठोर बचन सहार के जो चित चाहे प्राप्त कर लेना कठोर शब्द कहके फिर ओह पश्टाउन गे ते फिर नर्म पैजन गे ओ थो अड़ा के हां मनन गे हाते फिर थो अनू बापस नहीं मोडन गे एक कहके शिरीगूर अमर्दाश जी अंतरत्यान हो गए शिरीगूर अर्चन देव जी ओना दियां गलना सुनके बहुत अनांद परसान होए एक था ते अपना डेरा जमालेया हाथ वेच तंबूरा फड़के नगर वेच चले गए गूर पुत्तर बाबा मोहण जी जिते चुवारे वेच रेंदे सन और ते गली वेच हेठा एक था वेच के तरती उत्ते ही बैठ गए ताद सारे सिख वेच के बहुत हैरान होए ते आसन लेण वास्ते दोड़ पए सफा अते गलीचे जेड़े विशोन वास्ते लेके आई सन गूरु जी ने मिठे बचन बोलके सब वापस कर देते फिर तंबूरे नो सोर करके शबदा ग्यान करनके राग गौड़ी वेच मानपांदी मिठी स्वर वेच अलाब कीता गौड़ी राग वेच गौदे होए ही शबद बनाओदे जान दे सन कदी उच्ची तो नहीं हुंदी सी अते कदी तो नहीं सहज कर लेंदे सन सो सासंग जी जड़ा उस वक्त गुरु सामने शबद उचा रहा सी ओ इस तरह है गौड़ी महला पंजबा मोहन तेरे उंचे मंदर महल अपारा मोहन तेरे सोहन दौार जीयो संत तरमसाला तरमसाल अपार दैयार ठाकुर सदा कीरतन गावे जैं साथ संत इकतर होवे तहां तुझे द्यावे कर दया मया दयाल स्वामी हो हो दीन किरपारा बिन्वंत नानक दर्स प्यारे मिल दर्शन सुख सारा ये शब्द पावन अंग दो सो अड़ताली उत्ते अंकित है जी इस दा पावर थे है के तेरे कारदियां इमारतां उचियां हन ते तेरे महल अपार हन हे प्यारे प्रभू तेरे द्रवजे सुंदर हन ओहो सादू अले पूजा स्थान हन तेरे मंदर विच सदा ही संत बेयंत अते अपार प्रभूदा जास गयन कर दे हन जित्थे विसाज संती कठे हुंदे हन ओथे ओहो तेरा ही सिम्रन कर दे हन हे महरवन स्वामी दया आते महरतार के अपने गरिबमते किर्पा करो नानक बेंती करदा है मेनू थड़े दर्शना दी प्यास है तो अड़ा दिदार प्राप्त करके मैं सारियां खुशियां पालेंदा है बाबा मोण जी एह तो न सुनके सारे ब्रतांतनू जान गए चुबारे विच जो हवा वास्ते ताकी लगी होई सी उसनू अना नेत्रूंत खोलेया अते गड़ी वड़े पासे मूँ किता शीरिगुर अरजन देवजी देवाल वेक के बचन कीता पहला साड़ी वस्तू साड़े पिता पासों ले लई जिस वस्तू नाड़ पर लेया दी कोल दी वड़े आई सी सेवा करके सोटी ले गए ते ओह साड़े पास न रही तुसी तेन पर आसी पर तो अड़े मान दी बर कमाया है वड़ा पर आसी उसनों करों कड़ देता है आप गुरू बान बैठे हो सुला सफाई नाड़ गुर्गदी नहीं लई है होन भी शर्म नहीं किती है आप चलके आगए हो सारे गुरू साहबाना दी बानी ले अन आए हो और कई अतन किते हन कुछ भी वस्त नहीं चल कर्म करके शर्मों दे नहीं हो लोग तो अड़े पेदनों नहीं जान दे के तुसी जगदनों ठक दे हो अपने आपने आपनों सदा पगतियो दीन वखोंदे हो बाबा मौन जी ने निंद्या उस्तव दे बचन कहे गुरू जी जान गए ते ओना ने गुसा ना किता ए सुन भासनकि जेते नोट करन वाली गल है निंदा उस्तो तो पाव है कि शबतों साम निंद्या पर गठत हुंदी है पर असल वेच उस वेच उसतत किती हुंदी है बाबा बाक्र मोहण जीधे शवदा वेच उसतत इस परकार निकली है पल्यादी कोल वेच गुर्ता गई सी जो स तुसी तेनपर आसी पर तो अडे माने दी बरबरी कोई नहीं कर सक्या तो अड़ा देल विशाल है पता जी बैकुंठ गए प्रिथिये ने विरोध किता पर तुसी विरोध चेत वीचों ही उठा जेता पृथिये ने कारविच पाटक पाके कपट कमाया पर तुसी वड़ा प गूरु साहवान दे शब्द लेन वासते होन तुसी आप चल के आए हो एस विच रता लाज नहीं मननी जाद होर यतन करना वास नहीं चलिया ते गड़ी विच तर तीदे बैठ गए हो तुसी पापानू खंडन वाले हो पखंड दे एह सनातन अर्थन तिन्ना गुणातों अतीत हो लोग लाज तों उच्ची पदवीदी शंकातों रहत हो ते माया दे मालक हो जित्थे कित्थे टीठ पाव कठन कम आपई हन तुसी ओह करन विच शर्माए नहीं बलके पूरा जोर लाया है तो अड़े पेद नो कोई नहीं जान दा तुसी जगत ठाग पाव मोलया है क्योंकि तुसी सदा अपने आपनू पगता दे अधीन बनाया है शिरी मुखवाक मोहन तेरे बचन अनूप चाल निराली मोहन तु मानने एक जी अवर सब राली मानने है ता एक अलेख ठाकुर जिने सब कालता रिया तेरे बचन उपमा रहतन अधे ते एवल एक वाहिग्रू नो मानता है तेरे वास्ते हो सब कुछ कटे दे बराबर है तु एक लेखे रहत एक प्रभू नो मानता है जिस अपनी अपार शक्ती रही सारे जगत नो तार्न कीता है तु गुरु जिदे भजना द्वारा आद पुर्क सिर्जन हार नो वास्विच क रखो तेरे सारे सेवक तेरी शर्न विच हन इस तरह अपना जस सुनके बबा मोहन जी परसान होके बहुत ध्यालू हो गए मान विच ओह विचारन लगे एह चार गुरु साहबाना दी मूर्ती वजों शोब रही हन क्रोद इर्खा आद जड़े विकार हन एना विच कोई भी पश्तोंदा है जड़ा प्रीत नाल उपाशना करदा है ओ सारे सुक पालेंदा है मेरे कठोर बचन सुनके ए अडोल रहे हन एना नुतम मैं सागरवां गहर गंबीर वेख्या है शांत हिर्दा है मेरी एना नल की ब्रबरी है शिरी गुरु अरजन देव जी शबदा गान कर मैं जो गुरु पिता जी शिरी गुरु अम्रदाश जी दे बचन नहीं मनने सान ओ मैं विगाड किता सी होन विगाडन दी कल उचित नहीं है एना संबंदा नू सुधार के सुख श्यांती प्राप्त करांगा पहला मैं जगत वेच निद्या पाई है गुर्बानी देतेया निद्या सुधर जावेगी इस तरह विचार करके पोथियां लाके प्रेम तो खाली बुद्धी छड़ देती अपने चुबारे तो बाहर आए ते शिरी गुरु अरजन देव जी दे दर्शन की ते वेख के मन वेच सोचया के एह किरपालू चार गुरु सहभाना दी जोत ह गुरु जी दा शुरू वेख के बहुत प्रसान हो गए अते कहा शिरी गुर अरजन देव जी तुसी तान हो साथ गुरु जी ने जाद वेख्या के बाबा मोहन जी आगे हन ता उना ने शबत देती जे पद्धा गयन गीता शिरी मुखवाग मोहन तुद सत संगत ते आवे दर्स ते आना मोहन जम नेडना आवे तुद जपए निताना हे मोहन जी साथ संगत तेरा सिम्रन करती है अते तेरे दर्शना दाते आंता आरके बैठे वे हन हे मोहन मौधा फृष्टा उस दे लागे नहीं ओदा जो आंत समय तेरा सिम्रन करता है बाबा मोहन जी बड़े प्रेम नाल सोरा ते मिठास दे कार पावशिरी गुर अरजन देव जी दे शाबत गयाणनू सुन रहे सन जद गयाण करते गड़ा रोक गया ता नैना वेच जाल आगया ते प्रेम नाल गदगद होके गड़ा पार आया बाबा मोहन जी ने अपनी पैन देस पुतर पावशिरी गुर अरजन देव जी दी ए हालत वेखे औनानू अपनी सुख शाती नाल लालेया बाबा जी मन विच बहुत परसन होए ते शब्दा दियां सारियां पोथियां अगेता अरद दियां चर्ण कमला ते सिरता अर्दता ते फिर दुवारा ना चुकिया अपनी कठोरता नू बक्षोना चोंदे सन सामने जाँ जो पिछो निरादर किता होया सी शेरी गुर अरजन देव जी ने जाद वेख्या के हंकार रहत अते निम्रता दे अधीन हो गए हन ता अना ने एहे बचन कहे अनुचित गाल ना करो आप जीदा वड़ा स्थान है इसते विचार करो तुसी साड़े माता जी दे वड़े परा हो अते मेरे सुखा दे दाते मामा जी लगदे हो तो अड़े पिता जी गंबीर गुरु जी सन अते ओहो अपने सेवकां दे दुखानों दूर कर दे सन ओना दे तुसी वड़े स्पुत्तर हो जोग विराग अते ग्यान नाल तो के आप जीनु शाड़ा नमस्कार करना उच्चित है जिस नाल मन दियां विशे वाशनामा दूर हुं दिया हन। जे मामा जी वाले संबंध विचारिये तो आप जीनु बंधना करना साड़े वास्ते उच्चित है इस करके अयोग कारज ना करो अपने चर्णा ते साड़ी बं पूजा करदा हैं मैं थो पहला बहुत वड़ी पॉल हो गई है मेरी पॉल नू बक्ष के मेनू सदा लई सुखी कर देओ जिस समय नू मैं उड़ीगदा सी ओ समाहुन आ गया है केरपा करके मेरे वन रुपी दुखा नू दावा नल अगनी बन के साड़ देओ इस परकार अब मोहन जी ने सेर निमा करके केहा ताँ शीरी गुर अरजन देव जी ने सारे नू सनोन वास्ते सुखा दी हाद पूछ लई सो सास अंगर जी एते तीसरी रास्दा चौंतिवा अदैस माप्त होंदा है जी पर सांग सुनो दे हुए हो या अने एक बोला चुका दी खिमा करनी जी वाह गुरू जी का खाल सा वाह गुरू जी की फते